Hi developers, welcome back to code step by step. मैं हूं anil sidhu और Node JS के इस पार्ट में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ बेसिक पॉइंट्स के बारे में जो हमें पता होना चाहिए Node JS की सीरीज स्टार्ट करने से पहले। जैसे कि वेब डेवलपमेंट के अंदर क्लाइंट एंड सर्वर साइड्स क्या होती हैं, Node JS कहाँ रन होती है, क्लाइंट साइड पे या फिर सर्वर साइड पे, Node JS internally JavaScript कैसे यूज़ कर पाती है, और डेवलपर्स बेसिकली कंपनीज के अंदर Node JS से बनाते क्या हैं। ठीक है, सो सबसे पहले क्लाइंट एंड सर्वर साइड को समझते हैं। देखो, जब भी हम लोग कुछ भी इंटरनेट से एक्सेस करते हैं ना, तो उसके अंदर दो मशीन्स इन्वॉल्व रहती हैं। एक क्लाइंट मशीन होती है, एक सर्वर मशीन होती है। क्लाइंट मशीन होती है जहां से हम लोग कुछ भी एक्सेस कर रहे हैं। मान लो आपको google.com open करना है आपके लैपटॉप के ऊपर, तो क्लाइंट मशीन से आप एक रिक्वेस्ट भेजते हो, ठीक है, सर्वर के ऊपर, और वो सर्वर फिर आपको google.com का डाटा है वो यहाँ पे भेजता है और फिर यहाँ पे आप उसको देख पाते हो। इस तरीके से रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स हमारी चलती रहती है। बाद में जैसे कि आपने google.com open कर लिया, कुछ सर्च करा तो उसके लिए फिर से रिक्वेस्ट गई और बाद में इसने रिस्पॉन्स कर दिया, और बाद में आप किसी वेबसाइट के ऊपर क्लिक करते हो वेबसाइट ओपन करने के लिए, तो फिर से रिक्वेस्ट गई और फिर से आपको रिस्पॉन्स मिल गया। तो ये एक आर्किटेक्चर होता है बेसिक, जहाँ पे हम लोग कुछ भी इंटरनेट से एक्सेस करते हैं। तो अब आप बोलोगे कि इसके बारे में हम क्यों पढ़ रहे हैं। देखो, एक्चुअली दो तरीके की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है, एक जो क्लाइंट साइड के ऊपर रन होती है, एक जो सर्वर साइड के ऊपर रन होती है। डिफरेंस भी मैं आपको बताऊंगा और किसकी क्या पावर होती है मैं आपको वो भी बताऊंगा। जो क्लाइंट साइड के ऊपर रन होती है JavaScript, HTML, CSS, जिससे हमें हमारी वेबसाइट डिस्प्ले होती है। जैसे कि मैंने भी क्रोम ब्राउजर खोल रखा है, जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, ये सब कुछ इनकी हेल्प से हमें दिख रहा है। ठीक है, अब जब जैसे मैंने यहाँ पे slides.com खोला था ना, तो इस मशीन से मैंने एक रिक्वेस्ट करी थी जो सर्वर के पास गई थी और बाद में उसने यहाँ पे रिस्पॉन्स करा था। अब रिस्पॉन्स करने के बाद में जो डाटा आया था ना, वो कुछ API की फॉर्म में था, कुछ अजीब सी फॉर्म में था, बाइनरी फॉर्म में कह सकते हो आप। तो उसको यहाँ पे JavaScript, HTML, CSS इसको आपको देखने लायक बना देते हैं। ठीक है, तो दो तरीके की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में एक चीज हमने समझ ली, क्लाइंट साइड की लैंग्वेज, जो होती है सर्वर साइड की लैंग्वेज, जो कि डेटाबेस से कनेक्ट करती हैं और अपने फाइल सिस्टम से कनेक्ट करती हैं, डाटा को स्टोर करके रखती हैं, जैसे कि Node JS। तो क्या ये Node JS अकेला एग्जाम्पल है? नहीं, पाइथन, जावा, PHP सारी की सारी यहाँ पे सर्वर साइड की लैंग्वेज होती है। जो भी लैंग्वेज आपसे ये पता चले ना कि आप डेटाबेस से कनेक्ट कर पाते हो, वो एक सर्वर साइड लैंग्वेज ही होती है। Because database कहाँ पड़ा होता है? सर्वर साइड में। तो क्लाइंट साइड पे JavaScript होती है। JavaScript क्यों नहीं एक्सेस कर पाती डेटाबेस को? Because ये क्लाइंट साइड पे होती है, सर्वर साइड पे नहीं होती है। ठीक है, तो इन दोनों के बीच में कम्युनिकेशन कैसे होता है, डाटा कैसे आता है? API के थ्रू। हम यहाँ से कुछ रिक्वेस्ट भेजते हैं, API के थ्रू हमें डाटा वापस मिलता है। ऑलराइट, ये चीज़ हमें समझ में आ गई। अब एक चीज़ बोली जाती है कि Node JS internally JavaScript use करती है, वो कैसे? अच्छे से समझना, रिलैक्स होके। जो क्रोम ब्राउजर होता है ना, उसके अंदर हमारी JavaScript execute होती है, बट क्रोम ब्राउजर एग्जीक्यूट कैसे करता है? इसके अंदर एक इंजन होता है, V8 engine बोलते हैं हम जिसको, ये V8 engine का लोगो है। तो ये क्या करता है, जो भी इसके पास कोड आता है उसको V8 engine के पास में भेजता है, उसको एग्जीक्यूट करके रिजल्ट मिल जाता है। तो Node JS वालों ने क्या सोचा कि देखो, जिसको JavaScript आती है, अगर उनको इसको हम एक फुल स्टैक डेवलपर बनाना चाहें या फिर एक बैकएंड डेवलपर बनाना चाहें तो क्या कर सकते हैं, V8 engine को हम यूज़ कर लेते हैं तो JavaScript का सेम कोड हमारा बैकएंड में भी यूज़ हो जाएगा। तो उन्होंने क्या करा, Node.js के अंदर V8 engine use कर लिया। अब V8 engine क्या करता है, नोड V8 engine को JavaScript का कोड देती है, ये इसको रिजल्ट दे देता है, और बाद में जो डेटाबेस से कनेक्ट करना होता है या फिर फाइल सिस्टम से कनेक्ट करना होता है वो हम लोग कर पाते हैं। तो अब आप बोलोगे यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है रिटर्न इन C++, ये क्या है? देखो V8 engine ये बेसिकली C++ language के अंदर लिखा गया था। तो क्या हमें C++ भी पढ़नी पड़ेगी? नहीं नहीं, उसकी जरूरत नहीं है, ये इसका इंटरनल वर्किंग प्रोसेस है, उससे हमें कुछ लेना देना नहीं है। हम लोग बस JavaScript वाला कोड ही यूज करेंगे Node.js के अंदर, कुछ थोड़ी बहुत चीजें और देखेंगे। अब बात आती है कि Node.js developer करते क्या है। देखो उनका काम होता है APIs बनाना। नोड डेवलपर बेसिकली APIs बनाते हैं, 80 to 90% developer, ठीक है। उसके बाद में क्या करते हैं, ताकि हम लोग जो क्लाइंट साइड है और सर्वर साइड को कनेक्ट कर पाएँ। कनेक्ट कैसे कर पाते हैं? ऑब्वियसली API के थ्रू। जो मैंने ये वाली स्लाइड दिखाई थी ना आपको, जो रिक्वेस्ट के अंदर हम लोग बोलते हैं कि हमें एक API से डेटा दो और बाद में ये API से ये हमें रिस्पॉन्स मिल जाता है। तो बेसिकली APIs हम बनाते हैं Node.js के अंदर। ऑल राइट, सो क्या वो जो API है बस वेब के लिए काम में आते हैं? जी नहीं, वो API Android के लिए, iOS के लिए, कहीं भी जहाँ पे आपको API की जरूरत पड़े आप Node.js की API use कर सकते हो। सबके लिए सेम API ही बनती है। ऐसा कुछ नहीं है कि वेबसाइट के लिए कुछ अलग से API बनेगी, एंड्रॉयड के लिए कुछ अलग से API बनेगी, iOS के लिए अलग से API बनेगी। जी नहीं, एक API बनती है। मोबाइल एप्लीकेशन भी उसको वही यूज़ करते हैं, में भी सेम यूज़ करते हैं, और वेब के अंदर भी वही यूज़ करते हैं। क्या Node.js के अंदर हम लोग वेबसाइट बना सकते हैं? जी हाँ, हम लोग इसकी हेल्प से वेबसाइट भी बना सकते हैं, बट वो रेयरली बनते हैं, बहुत ही कम बनाते हैं। जैसे हम लोग PHP में वेबसाइट बना सकते हैं ना, वैसे ही इसमें भी बना सकते हैं, बट बहुत ही कम लोग बनाते हैं, मोस्टली APIs ही बनती हैं। तो अब थोड़ा सा और एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर समझ लो। ये हमारा सर्वर जहाँ पे नोड होती है हमारी, ठीक है। तो वेब ऐप से या फिर मोबाइल ऐप से एक रिक्वेस्ट आती है कि हमें कुछ ना कुछ डाटा चाहिए, तो ये सर्वर डाटाबेस से कनेक्ट करता है, फिर फाइल सर्वर से कनेक्ट करता है, यहाँ से डाटा लेता है और वापस से वेब ऐप को या फिर मोबाइल ऐप को जो उसने मांगा था उस डाटा को रिटर्न कर देता है। तो ये एक सिंपल सा फ्लो भी होता है। Thank you so much for watching this video. और नेक्स्ट वाली वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कि Node.js को इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं। अब आपको I think समझ में आ गया होगा। Node.js से रिलेटेड अभी कुछ भी क्वेरी है तो मेरे से पूछ लेना, कमेंट बॉक्स में पूछो, मैं डेफिनेटली आपको आंसर करूंगा। Thank you so much for watching this video.